नमस्कार प्यारे बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत पढ़ाई से प्रतियोगिता तक में प्राथमिक_स्तर हिंदी विषय में प्रस्तुत है शीट क्रमांक 54। आइए व्यंजन के भेद पढ़ते और समझते हैं। शीट क्रमांक 54 में व्यंजन के भेद में प्रस्तुत है अंतःस्थ व्यंजन। इन व्यंजनों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच का सा है, अतः इन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। इनका उच्चारण करते समय मुख के अंग परस्पर एक दूसरे का पूरी तरह स्पर्श नहीं करते। अंतःस्थ व्यंजन है या, रा, ला, वा। दूसरा भेद है ऊष्म व्यंजन। जिन व्यंजनों के उच्चारण के समय मुख से निकलने वाली वायु रगड़ खाकर ऊष्मा या गर्म हो जाती है, उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ऊष्म व्यंजन के उदाहरण है बच्चों शा, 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 हा। बच्चों सीट में दिए हुए प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से अलग कौन है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, या, रा, ला और बा। तो यहाँ बा डी उत्तर सही है, अलग है। दूसरा प्रश्न है, किन व्यंजनों के उच्चारण के समय मुख से निकलने वाली वायु रगड़ खाकर ऊष्म हो जाती है? तो इसका उत्तर सी सही है, ऊष्म व्यंजनों से। तीसरा प्रश्न है, किसका उच्चारण करते समय मुख के अंग परस्पर एक दूसरे का पूरी तरह स्पर्श नहीं करते? तो यहाँ पर इसका उत्तर डी सही है, अंतःस्थ व्यंजन। चौथा प्रश्न है बच्चों, निम्न में अलग कौन है? यहाँ पर उत्तर दिए हैं छ, त्र, ह, ज्ञ। तो इसका उत्तर सी सही है, ह अलग है। पांचवा प्रश्न है, ऊष्म व्यंजन कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर डी सही है, छ ऊष्म व्यंजन नहीं है। छठवां प्रश्न है, किन व्यंजनों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच का सा है? तो इसका उत्तर सी सही है, अंतःस्थ व्यंजन का। सातवां प्रश्न हल करते हैं बच्चों। सातवां प्रश्न है, अंतःस्थ व्यंजन कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर सी सही है, था अंतःस्थ व्यंजन नहीं है। आठवां प्रश्न है, ऊष्म व्यंजन कौन सा है? तो इसका उत्तर डी सही है, हा ऊष्म व्यंजन है। नौवां प्रश्न है, अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है? तो यहाँ पर इसका उत्तर डी सही है, वह अंतःस्थ व्यंजन है। दसवां प्रश्न है, निम्न में अलग कौन है? तो इसका उत्तर भी डी सही है, त्रा अलग है। इसी के साथ यह शीट यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद बच्चों।